नमस्ते, वेद मंत्रों, भगवत गीता पाठ, विश्नु सहस्रनाम, ललिता सहस्रनाम, नाराइनियम, स्तोत्र तथा संस्कृत भाषा सीखने की निश्चुल्क आडियोस के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल www.youtube.com slash arun h learn veda sanskrit इस वीडियो में आयुष्य सूक्तम का परिचय दिया गया है और इसके महत्व के बारे में बताया गया है हर मनुष्य पूर्व निर्धारिक जीवनकाल अर्थात आयू लेकर ही जनम लेता है परन्तु हमारे अज्ञान के कारण तथा धर्मशास्तर के अनुसार न जीने के कारण हम अपने पूर्व निर्धारिक पूर्ण जीवनकाल नहीं जी पाते हैं एक जीव केवल मनुष्य जन में ही मोक्ष अर्थात पुनापुना जनम और मरन के चक्र से मुक्ती के लिए प्रयास कर सकता है अन्य प्राणियों तो क्या देवों के भी केवल भोग शरीर होते हैं कर्म शरीर नहीं मनुष्य आयुष्य सुक्तम जैसे प्रार्थना तथा धर्म शास्त्र के अनुसार स्वस्त जीवन के द्वारा लंबी आयुप्राप्ट कर सकता है ये मनुष्य जीवन एक नौका है समसार के सागर को पार करके मोक्ष को पाने के लिए मोक्ष केवल मनुष्य के लिए संभव है देवों के लिए भी नहीं आयुष्य सुक्तम भगवान से लंबी आयू की प्रार्थना है आयुष्य सुक्तम में ब्रह्मा, शिव, विष्णु, सूर्य, अग्नी, लक्ष्मी तथा अन्य देवताओं से लंबी आयु की प्रार्थना की जाती है लंबी और धार्मिक जीवन पाने के लिए हमें इस सुक्तम की पाठ करनी चाहिए आयुष्य होमम अर्थात हवन में भी आयुष्य सुक्तम के ही मंतरों के प्रयोक किये जाते हैं आयुष्य होमम अपने जन्म नक्षत्र के दिन तथा अन्य शुब अवसरों पर किया जाता है होमम या हवन के बिना भी आयुष्य सुक्तम की पाठ की जा सकती है आजुष्य सूक्तम का प्रारम इस प्रकार होता है यो ब्रम्हा ब्रम्हन उज्जहार प्राणे शिरक्रितिवासा अफिना की इशानो देवस्थन आजुर्दधा तुतस्मेजुहो मिहविशा घृतेना इसका अर्थ देखते हैं सृष्टी के करता ब्रम्हा जी परब्रम्ह के प्राणवायु अर्थ श्वास से उत्पन हुए है इशान अर्थ शिवजी जो हाती के चर्म या खाल फैने हुए हैं और हात में पिना का धनुष लिये हैं परब्रम्हन के शिरस अर्थ शिर से उत्पन हुए हैं मैं घृतम या घी की आहुती देकर ब्रम्हा जी और शिव जी से लंबी आयू की प्रार्टना करता हूँ विब्रा जमान अस्सरी रस्य मध्यात रोचमानो घर्मर रुचिर्य आगात समर्त्य पाशान पनुद्य घूधा निहायु शेनो घृतमत्य देवा विब्रा जमान अर्थात उज्वल अगनी जो गर्मी और जीवन प्रदान करते हैं इस ब्रम्हांड के मध्य से उत्पन हुए हैं अगनी हमें जन्म और मरन की जो भयानक चक्र या पाश है इससे मुक्ति प्रदान करे ऐसी प्रार्टना करते हुए घी की आहुती देता हूँ ब्रम्हाज्यो तेर ब्रम्हापत्नी शुगर्भं यमादधात पुरूरूपम जयन्तम सुवर्नरं भग्रह मर्कमर्क्यम तमो युशेवर्धया मोग्रतेना परब्रम्हन की जोती से जयन्त अर्थात चंद्र जिनकी बदलती रूप के कारण उन्हें पुरूरूप कहा जाता है और स्वर्नमय अर्ख अर्थात सूर्य उत्पन हुए मैं घी की आहुती देकर चंद्र और सूर्य से लंबी आयू की प्रार्थना करता हूँ इसी प्रकार आयुष्य सूक्तम के शेश मंत्र भी लक्ष्मी दाक्षायनी अर्थात पार्वती विश्णू वसू रुद्र आदित्य मरुद गंधर्व जैसे विभिन देवताओं को गी की आहुती देकर लंबी आयू की प्रार्थना करती है आये हम प्रती दिन आयुष्य सूक्तम की पाठ करके अपने अपने परिवार और अण्य सभी के लिए लंबी स्वस्थ और धार्मिक जीवन की प्रार्थना करें वेद पाठ में सही स्वर ठता सही उच्चारण बहुत महत्वपोर्ण है वेद पाठ यदि सही स्वर और उच्चारण के साथ हो तो इनसे बहुत शक्तिशाली गुणकारी स्पंधन पॉसिटिव वाइब्रेशन्स जिने कहते हैं सारे अंतरिक्ष में फैल जाती हैं इनका लाभ वेद पाठ करने वालों तता सुनने वालों को बराबर मातरा में मिलती हैं इस मंतर के पाठ को सही स्वर और उच्चारण के साथ यदि आप सीखना चाते हैं तो प्रती दिन बार बार हमारी निश्शुल्क लर्निंग मोड आउडियोस जो हैं इनको बार बार सुनके इनके साथ अभ्यास करें इस मंतर के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन फील्ड में दिया गया है हरी ओम Do not miss the adventures of Kudmi Tata and other stories, a humorous novel for all ages, readers love it, paperback and e-book available at special low price on Amazon worldwide.